पार्वती पते हर हर महादेव, ओम नमः शिवाय। प्रिय भक्तगणों, आज हम आपको भगवान शंकर भोलेनाथ की बड़ी ही अद्भुत कथा सुनाने जा रहे हैं। आज के इस विशेष अवसर पर माता पार्वती भगवान शिव के इस कथा को बड़े भक्ति भाव से सुने। इसे सुनकर आपको अपने कष्टों और दरिद्रता से मुक्ति मिल जाएगी। साथ में ही इस कथा को सुनने से भगवान शिव सहित माता पार्वती त्रिदेवों का भी आशीर्वाद प्राप्त होता है। उस व्यक्ति पर महादेव की विशेष कृपा होती है। प्रिय भक्तगणों, शिव महापुराण में श्री सूत जी ने सोलहवें अध्याय में कहा है कि इस कथा को सुनने से व्यक्ति के जन्मों जन्म के पाप नष्ट हो जाते हैं। माता पार्वती के पिता प्रजापति दक्ष की सत्ताईस कन्याओं का एक ही देवता से विवाह हुआ था और उस देवता का नाम क्या है? यदि आपको इस प्रश्न का उत्तर पता है तो कमेंट में अवश्य ही बताएं और वीडियो को लाइक करके अपने भक्ति भाव को प्रकट करें। इस प्रश्न का उत्तर हम कथा के अंत में बताने वाले हैं। तो चलिए भक्तगणों, श्रवण करते हैं आज की यह पावन पवित्र पौराणिक कथा। शिव पुराण के अनुसार किसी गांव में एक ब्राह्मण रहता था। वह भगवान भोलेनाथ का बहुत बड़ा भक्त था। उसके विवाह के बहुत साल बाद एक पुत्र हुआ, लेकिन कुछ ही सालों बाद बालक की असमय मृत्यु हो गई। बालक का शव लेकर वह शमशान पहुंचा। वह मोहवश क्रिया कर्म नहीं कर पा रहा था। उसे पुत्र प्राप्ति के लिए किए गए जप तप पुत्र का जन्मोत्सव याद आ रहा था। चूंकि बच्चा काफी छोटा था, इसीलिए उसे परंपरा के अनुसार जलाने के बजाय भूमि में दफनाना था। अब देखिए, शमशान में एक गिद्ध और एक सियार भी रहते थे। दोनों शव देखकर बहुत ही खुश हुए। दोनों ने व्यवस्था बना रखी थी कि दिन में सियार मांस नहीं खाएगा और रात में गिद्ध। सियार ने सोचा, यदि ब्राह्मण दिन में ही शव रखकर चला जाए तो उस पर गिद्ध का अधिकार होगा, इसीलिए क्यों न अंधेरा होने तक ब्राह्मण को बातों में फंसा कर रखा जाए। प्रिय भक्तों, वहीं गिद्ध ताक में था कि सबके साथ आए कुटुंब के लोग जल्द से जल्द जाएं और वह उसे खा सके। गिद्ध ब्राह्मण के पास गया और उसे वैराग्य की बातें बतानी शुरू कर दी। गिद्ध ने कहा, मनुष्यों, आपके दुख का कारण यही मोह माया है। संसार में आने से पहले हर प्राणी का आयु तय हो जाती है। संयोग और वियोग प्रकृति के नियम हैं। आप अपने पुत्र को वापस नहीं ला सकते, इसीलिए शोक त्याग कर प्रस्थान करें। संध्या होने वाली है। संध्या काल में शमशान प्राणियों के लिए लाभदायक नहीं होता, इसीलिए जल्दी से यहाँ से निकल जाना ही ठीक है। प्रिय भक्तों, गिद्ध की बातें ब्राह्मण के साथ आए रिश्तेदार को बहुत प्रिय लगी। वे ब्राह्मण से बोले, ब्राह्मण महाशय, बालक के जीवित होने की आशा नहीं है, इसीलिए यहाँ रुकने का क्या लाभ है। सियार सब सुन रहा था। उसने गिद्ध की चाल सफल होते देखी तो भागकर ब्राह्मण के पास आया। सियार कहने लगा, हे ब्राह्मण, तुम तो बड़े ही निर्दयी हो। जिससे प्रेम करते थे उसके मृत देह के साथ थोड़ा वक्त नहीं बिता सकते। फिर कभी तुम इसका मुख नहीं देख पाओगे। कम से कम संध्या तक रुक कर जी भर के देख लो। प्रिय भक्तगणों, उन्हें रोके रखने के लिए सियार ने नीति की बातें छेड़ दी और कहा, हे ब्राह्मण, जो रोगी हो, जिस पर अभियोग लगा हो और जो शमशान की ओर जा रहा हो, उसे बंधु बांधवों के सहारे की जरूरत होती है। सियार की बातों से परिजनों को कुछ तसल्ली हुई और उन्होंने तुरंत वापस लौटने का विचार छोड़ दिया। अब गिद्ध को परेशानी होने लगी। उसने कहना शुरू कर दिया, हे ब्राह्मण, तुम ज्ञानी होने के बावजूद एक कपटी सियार की बातों में आ गए। एक दिन हर प्राणी की यही दशा होती है। शोक त्याग कर अपने अपने घर को जाओ। जो बना है वह नष्ट होकर रहता है। तुम्हारा शोक मृतक को दूसरे लोक में कष्ट देगा। जो मृत्यु के अधीन हो चुका है, क्यों रोकर उसे कष्ट देते हो? गिद्ध की बातें सुनकर लोग चलने को हुए तो सियार फिर शुरू हो गया और बोला, यह बालक जीवित होता तो क्या तुम्हारा वंश न बढ़ता? कुल का सूर्य अस्त हुआ है, कम से कम सूर्यास्त तक तो रुको। अब देखिए, अब गिद्ध को चिंता हुई। गिद्ध ने कहा, मेरी आयु सौ वर्ष की है, मैंने आज तक किसी को जीवित होते नहीं देखा। तुम्हें शीघ्र जाकर इसके मोक्ष का कार्य आरंभ करना चाहिए। सियार ने भी कहना शुरू कर दिया, हे ब्राह्मण, जब तक सूर्य आकाश में विराजमान है, दैवी चमत्कार हो सकते हैं। रात्रि में आसुरी शक्तियां प्रबल होती हैं। मेरा सुझाव है, थोड़ी प्रतीक्षा कर लेनी चाहिए। सियार और गिद्ध की चालाकी में फंसा ब्राह्मण परिवार तय नहीं कर पा रहा था कि क्या करना चाहिए। अंततः पिता ने बेटे का सिर गोद में रखा और जोर जोर से विलाप करने लगा। प्रिय भक्तों, उसके विलाप से शमशान कांपने लगा। प्रिय भक्तों, उसी दिन सोमवार का दिन था। तभी संध्या भ्रमण पर निकले महादेव पार्वती वहां पहुंचे। पार्वती जी ने बिलखते परिजनों को देखा और उस पिता को बड़े ही करुण स्वर में रोते हुए देखा तो उन्होंने महादेव से बालक को जीवित करने का अनुरोध किया। प्रिय भक्तों, माता पार्वती तो दया की मूर्ति हैं। अपने प्रिय पत्नी महादेवी के इस वचनों को महादेव कैसे नहीं पूर्ण करते। अब देखिए, महादेव प्रकट हुए और उन्होंने बालक को सौ वर्ष की आयु दे दी। गिद्ध और सियार दोनों ठगे रह गए।
प्रिय भक्तों, तभी गिद्ध और सियार के लिए आकाशवाणी हुई, तुमने प्राणियों को उपदेश तो दिया, लेकिन उसमें सांत्वना की बजाय तुम्हारा स्वार्थ निहित था, इसीलिए तुम्हें इस निकृष्ट योनि से शीघ्र मुक्ति नहीं मिलेगी। वहीं भगवान शिव माता पार्वती से कहते हैं, हे देवी, दूसरों की तकलीफ में अपना लाभ नहीं खोजना चाहिए। अगर कोई दुखी है तो उसे निस्वार्थ भाव से सांत्वना देना चाहिए। दूसरों के कष्ट पर सच्चे मन से शोक करना चाहिए। दूसरों के दुख में जो अपना लाभ देखकर बनावटी दुख जताता है, उसे कष्ट भोगना ही पड़ता है। महादेव का भक्त होने के कारण और अपने बालक के प्रति अगाध प्रेम के चलते माता पार्वती और भोलेनाथ ने उस ब्राह्मण के पुत्र को जीवित किया। अब वह अपना जीवन खुशी खुशी व्यतीत करने लगा। हे महादेव, हे भोलेनाथ, आप भी अपने भक्तों को सुख समृद्धि और लंबी उम्र का वरदान देना। जय भोलेनाथ, हर हर महादेव, ओम नमः शिवाय। प्रिय भक्तगणों,
वैरागी बने तो जग छूटे, संन्यासी बने तो छूटे तन, महाकाल से प्रेम हो जाए तो छूटे आत्मा के सब बंधन। ओम नमः शिवाय। पार्वती पते हर हर महादेव।
जय भोलेनाथ। गौरैया की शिव भक्ति और चिड़िया वाली बूढ़ी माँ की कथा। प्रिय भक्तों, चिड़िया वाली बूढ़ी माँ का मंदिर जो कि गुजरात में स्थित है, जो कि बड़ी ही दुर्लभ तथा सच्ची कहानी है। प्रिय भक्तगणों, आखिर कौन है ये चिड़िया वाली बूढ़ी माँ और क्या है चिड़िया की शिव भक्ति? तो आइए जानते हैं इस कथा के माध्यम से, इस कहानी के माध्यम से। कथा को शुरू करने से पूर्व आपसे निवेदन है कि जो भक्त शिव जी के भक्त हैं, उनकी पूजा आराधना करते हैं, भोलेनाथ पर अटल विश्वास रखते हैं, तो पूरा सुनिएगा। इस कथा को आधा अधूरा छोड़कर जाने की गलती मत कीजिएगा, क्योंकि जाने अनजाने में आप पाप के भागी भी बन सकते हैं। आप शिव जी के भक्त हैं तो कथा का अनादर ना करें। सर्वप्रथम विश्व प्रसिद्ध बनारस के काशी विश्वनाथ ज्योतिर्लिंग का दर्शन करते हुए कथा का श्रवण करते हैं। प्रीति करो महादेव से, मत मांगो फलदाम, तजकर फल की कामना करिए भक्ति निष्काम। बहुत समय पहले की बात है, एक नगर में बहुत बड़ा शिव मंदिर था। उस मंदिर के पास एक बहुत ही पुराना पीपल का पेड़ था, जिस पर एक गौरैया पक्षी का जोड़ा रहा करता था। उस मंदिर में प्रत्येक दिन सुबह शाम आरती होती थी, जिसे वे दोनों बड़े ध्यान से सुनते और शिव जी की भक्ति में लीन हो जाते थे। वह दोनों शिव भक्ति में इतना लीन रहते थे
कि उन्हें अपने खाने पीने का कोई होश नहीं रहता था। उन दोनों पक्षियों का यह रोज का नियम था, जब भी मंदिर की घंटी बजती और आरती होती तो वहां दोनों पहुंच जाते और भगवान शिव की आराधना करने लगते। उसके बाद वे अपने और अपने बच्चों के लिए भोजन और पानी की तलाश में निकल जाते। उसी मंदिर के बगल में एक बूढ़ी माँ का घर था। वो बूढ़ी माँ घर में अकेली रहती थी। उनकी कोई संतान नहीं थी, ना ही कोई रिश्तेदार था। इस प्रकार वह अपना जीवन अकेले ही व्यतीत कर रही थी। वह अपने छत पर पंछियों के लिए रोज दाना डालती और पानी भी रखती थी। उनका यही रोज का काम था। वे दोनों पक्षी भी रोज उनकी छत पर आते और रखे हुए दाना को चुगते और पानी पीते, फिर उसमें से अपने बच्चों के लिए दाना ले जाते। प्रिय भक्तगणों, उस बूढ़ी माँ के कारण उन पक्षियों का जीवन भी आराम से व्यतीत हो रहा था। एक दिन की बात है, वह बूढ़ी माँ बीमार हो गई और बिस्तर पर पड़ जाती है। उनकी सेवा करने वाला कोई भी नहीं था। वह अब छत पर दाना पानी भी नहीं रख पा रही थी। बेचारी बूढ़ी माँ को चलने तक की शक्ति नहीं रह गई। अपने बिस्तर पर पड़ी रहती। कोई एक गिलास पानी देने वाला भी नहीं, कोई अन्न पानी पूछने वाला नहीं, कोई दवा देने वाला नहीं। अब देखिए, वे पंछी जब छत पर आते हैं तो देखते हैं कि छत पर दाना पानी नहीं है। उन्हें लगता है कि बूढ़ी माँ कहीं गई है। इसी तरह दो दिन, तीन दिन, चार दिन बीत जाते हैं। बूढ़ी माँ कमज़ोर होती जाती है और एक दिन उसकी मृत्यु हो जाती है। अब देखिए, वो दोनों पक्षी परेशान हो जाते हैं। जब दोनों पंछी देखते हैं कि बूढ़ी माँ का कुछ पता नहीं चल रहा है तो वे दोनों परेशान हो जाते हैं और अपने उस प्यारी सी बूढ़ी माँ को पूरे नगर में ढूंढने लगते हैं। पर पूरे नगर में उन्हें कहीं भी उस बूढ़ी माँ का पता नहीं चलता है। तब चिड़िया अपने पति चिड़ा से कहती है कि हमने उन्हें कितना ढूंढा, पर वह बूढ़ी माँ हमें कहीं नहीं मिली। अब हम क्या करें? तब चिड़िया का पति कहता है, हे चिड़ी, हमने उन्हें हर जगह ढूंढा, पर हमने उन्हें उनके घर के अंदर नहीं देखा। एक बार उनके घर में भी जाकर देखना चाहिए, कहीं वह बीमार तो नहीं। चिड़िया ने कहा, हो सकता है। अब देखिए, वो दोनों उस बूढ़ी माँ के घर के अंदर जाती हैं अंदर जाकर देखते हैं कि बूढ़ी माँ बिस्तर पर थी, उनके शरीर में कोई हलचल नहीं थी। उन भोले भाले पंछियों ने उन्हें जगाने की कोशिश की, लेकिन वह बूढ़ी माँ नहीं उठी। तब गौरैया का जोड़ा समझ गया कि बूढ़ी माँ अब इस दुनिया में नहीं रही, उनकी मृत्यु हो चुकी है। यह देखकर दोनों पंछी बहुत ही दुखी हो जाते हैं। बूढ़ी माँ का मुंह खुला हुआ है, शरीर के ऊपर मक्खियां भिनभिना रही हैं। उनकी ऐसी अवस्था देखकर उनके हृदय में बहुत ही पीड़ा होती है। अब ये तो पंछी थे, क्या करते? अब उन्हें दाना चुगने दूर दूर जाना पड़ता है। शाम को जब मंदिर का घंटा बजता है तो वह दोनों तो वह दोनों पंछी मंदिर में पहुंच जाते हैं और एक पैर पर खड़ा होकर भगवान शिव की आराधना तपस्या करने लगते हैं। कठोर तपस्या करते करते बहुत समय बीत जाता है, लेकिन वह लगातार शिव जी की भक्ति करते रहते हैं। एक महीना बीत जाता है, पर वे बिना कुछ खाए पिए भगवान की भक्ति करते ही रहते हैं। तब उन पंछियों की भक्ति देखकर भगवान शिव जी बहुत ही प्रसन्न हुए और उन्हें दर्शन देते हैं और उनसे पूछते हैं, हे पंछियों, तुम्हें क्या चाहिए? तुम जो भी मांगोगे मैं तुम्हें अवश्य दूंगा। मैं तुम्हारी इस कठोर भक्ति से बहुत ही प्रसन्न हूँ। तुम दोनों ने नन्ही सी जान होते हुए भी अपनी क्षमता से बाहर जाकर मेरी भक्ति की है। तब गौरैया ने कहा, हे प्रभु, हमें कुछ नहीं चाहिए, बस आप हमारी बूढ़ी माँ को फिर से जीवित कर दीजिए, बस हमें यही चाहिए। तब भगवान शिवशंकर ने कहा, यह सृष्टि का नियम है पंछियों, जो मर जाता है वह कैसे जीवित हो सकता है? मैं सृष्टि के नियम को कैसे तोड़ सकता हूँ? तब चिड़िया ने कहा, नहीं भगवान, हमें कुछ नहीं चाहिए, हमें तो बस हमारी बूढ़ी माँ ही चाहिए। शिव जी ने कहा, हे पंछियों, अब इस बूढ़ी माँ का शरीर गल चुका है, उसमें से कीड़े निकलने लगे हैं, उनका शरीर बेकार हो गया है, मैं उन्हें कैसे जीवित कर सकता हूँ? तब दोनों पंछी जिद करने लगते हैं और कहते हैं कि आपने हमें वचन दिया है महादेव कि हम जो भी आपसे मांगेंगे आप अपने वचन से पीछे नहीं हटेंगे। तब भगवान शिव ने कहा, तुम्हारी जिद और अपने वचन के कारण मैं विवश हूँ। तब शिव जी ने बूढ़ी माँ के शरीर को ठीक किया और फिर उसमें प्राण डाल दिए। बूढ़ी माँ फिर से जीवित हो गई। दोनों पंछी बूढ़ी माँ को अपने सामने देखकर बहुत ही प्रसन्न होते हैं। वह बूढ़ी माँ अपने सामने साक्षात भोले शंकर को देखती है तो कहती है, हे प्रभु, आपके दर्शन पाकर मेरे सभी जन्मों के पाप धुल गए।
आपने मुझे दर्शन दिए हे प्रभु, मैंने ऐसा क्या काम किया था जो आपने मुझे फिर से जीवित कर दिया? तब भगवान शिव शंकर ने कहा कि मैंने तुम्हें तुम्हारे कर्मों के कारण जीवित नहीं किया है, बल्कि इन दो पंछियों के कारण जीवित किया है। इन दोनों पंछियों ने एक पैर पर खड़े होकर मेरी आराधना की। मैंने उन्हें आशीर्वाद दिया है और उन्हीं की वजह से तुम आज जिंदा हो। ये पक्षी वही हैं जो तुम्हारी छत पर दाना चुगने और पानी पीने आते हैं। सच जानकर बूढ़ी माँ को बहुत ही आश्चर्य हुआ। तब उसने भगवान शिव को प्रणाम किया और भगवान शिव ने कहा कि तुम्हारे भक्ति, इन पंछियों के प्रति प्रेम और अन्नदान करने से मैं बहुत ही प्रसन्न हूँ। मैं तुम्हें आशीर्वाद देता हूँ, तुम असाध्य से भी असाध्य रोग दूर कर सकती हो। तुम्हारे पास जो भी कोई आएगा उसकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होंगी।
कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नमामि।
यह सब जानकर बूढ़ी माँ को बहुत ही आश्चर्य हुआ। तब उसने भगवान शिव को प्रणाम किया और फिर भगवान शिव वहां से अंतर ध्यान हो गए। फिर वह बूढ़ी माँ अपनी छत पर दाना और पानी रखने लगी।
जय शिव ओंकारा, भज शिव ओंकारा।
वह पक्षी का जोड़ा वहां आता और दाना चुगता, पानी पीता और अपने बच्चों के साथ प्रसन्नचित्त रहने लगी।
ब्रह्मा विष्णु सदा शिव, ब्रह्मा विष्णु सदा शिव अर्धांगी धारा।
तब उस बूढ़ी माँ ने उन पक्षियों के जोड़े से कहा, तुम दोनों ने मुझे जीवन दान दिया है, भगवान शिव की आराधना की है, अपने लिए कुछ ना मांग कर मेरे लिए मांगा है।
जय शिव ओंकारा। एकानन चतुरानन पंचानन राजे, प्रभु पंचानन राजे।
मैं चाहती हूँ कि तुम मेरे घर में ही मेरे आंखों के सामने रहो। यह सुनकर दोनों पंछी उस बूढ़ी माँ की बात मान लेते हैं और उनके घर आकर रहने लगते हैं।
हंसानन गरुड़ासन, हंसानन गरुड़ासन वृषवाहन साजे।
इसी तरह दिन बीतने लगे और बूढ़ी माँ तथा पंछियों की चर्चा दूर दूर तक होने लगी कि एक बूढ़ी माँ है जो मरकर भी जीवित हो गई और उसमें अजीब सी शक्तियां भी आ गई हैं।
जय शिव ओंकारा। दो भुज चार चतुर्भुज दस भुज अति सोहे, प्रभु दस भुज अति सोहे।
अब ढेर सारे लोग अपने दुख और परेशानी लेकर उस बूढ़ी माँ के पास जाने लगे। यह देखकर बूढ़ी माँ सबसे पहले भगवान शिव की आराधना करने को कहती, फिर उनके पश्चात भगवान शिव की विभूति देती और उन्हें आशीर्वाद देकर वहां से विदा करती।
तीनों रूप निखरते, तीनों रूप निखरते त्रिभुवन जन मोहे। जय शिव ओंकारा।
तब वह लोग भी भगवान शिव की पूजा पाठ करने लगे और धीरे धीरे उनके दुख दर्द दूर होने लगे।
छरमाला वनमाला गरुड़माला धारी, प्रभु गरुड़माला धारी।
इस प्रकार धीरे धीरे बहुत दिन बीत जाते हैं और बूढ़ी माँ एक दिन अपने उसी स्थान पर जब बहुत ही वृद्धावस्था आ जाता है तब जीवित समाधि ले लेती है और फिर उस स्थान पर भव्य मंदिर बनवा दिया जाता है।
त्रिपुरारी कंसारी, त्रिपुरारी कंसारी करमाला धारी। जय शिव ओंकारा।
आज भी यह मंदिर गुजरात में स्थित है और उस मंदिर को चिड़िया वाली बूढ़ी माता के नाम से जाना जाता है।
पीताम्बर बाघंबर अंगे, प्रभु बाघंबर अंगे।
उस मंदिर पर आज भी गौरैया पक्षी का जोड़ा हमेशा दिखाई, हमेशा देखने को मिलता है और इस तरह सबका कल्याण होता है।
सनकादि गरुड़ादिक सनकादिक गरुड़ादिक भूतादिक संगे। कर मध्ये कुशमण्डलु चक्र त्रिशूलधारी, प्रभु चक्र त्रिशूलधारी।
एक बार प्रेम से बोलिए, जय हो चिड़िया वाली बूढ़ी माँ, जय भोलेनाथ, जय हो माता पार्वती। पार्वती पते हर हर महादेव।
सुखकारी दुखहारी सुखकारी दुखहारी जगपालनकारी।
प्रिय भक्तों, अब आइए सुनते हैं भगवान भोलेनाथ की दूसरी कथा। प्रिय भक्तगणों, यदि आपको हमारी यह कथा पसंद आई है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और कमेंट में जय भोलेनाथ, जय शिव शंभू, ओम नमः शिवाय, जय चिड़िया वाली बूढ़ी माँ अवश्य लिखिएगा।
ओम जय शिव ओमकारा। ब्रह्मा विष्णु सदा शिव जानत अविवेका, प्रभु जानत अविवेका।
आपका जीवन सुखमय हो, आपका जीवन सुखमय और आप सदा प्रसन्न रहें, इसी कामना के साथ आपसे विदा लेते हैं।
प्रणवाक्षर में शोभित, प्रणवाक्षर में शोभित जे तीनों एका।
मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।
जय शिव ओमकारा।